नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है। उत्तर प्रदेश में सात चरण में चुनाव होंगे, लेकिन जैसे ही चुनाव आयोग की तारीखों का ऐलान हुआ उसके बाद में सबसे पहला ओपिनियन पोल आया है और उस ओपिनियन में भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल बाहर हो गई है। भारतीय जनता पार्टी का पूरी तरह से सूपड़ा साफ हो रहा है। आप यकीन नहीं करेंगे कैसे बीजेपी जो है वो 20 परसेंट पर आकर के सिमट गई है। बीजेपी जो कह रही है कि हम साढ़े तीन सौ जीतेंगे, अमित शाह कह रहे हैं हम साढ़े तीन सौ जीतेंगे, लेकिन कैसे बीजेपी पूरी तरह से फुस्सी बम की तरह से, फुस्सी बम आपने देखा है ना, दिखने में इतना लाजवाब, दिखने में इतना बड़ा सुंदर सब कुछ बात, और मार्केटिंग में उसका लोगो लगा हुआ है वो बड़ा मुर्गा छाप वाला, लेकिन जब उसको जलाया तो पता चला ये तो फुस्सी बम निकला। अब देखिए यूपी तक, यूपी तक ने ये सर्वे किया है वो, और इसमें उन्होंने सवाल पूछा। यूपी तक जो है वो आज तक का ही चैनल है, यूट्यूब चैनल है, और उस पर उन्होंने ये सर्वे किया है। ये देखिए आप पहला स्क्रीनशॉट देखिए। चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश में सात चरण में चुनाव कराने का फैसला लिया है। 10 फरवरी को पहले फेज की वोटिंग होगी, 7 मार्च को आखिरी फेज की वोटिंग होगी और 10 मार्च को रिजल्ट। आपको क्या लगता है कौन सी पार्टी जीतेगी ये चुनाव? ये इन्होंने सवाल उठाया है कि कौन सी पार्टी इस बार ये चुनाव जीतने वाली है, भाजपा, सपा, बसपा और कांग्रेस। इन्होंने ये सवाल पूछा है। अब इसके नतीजे क्या आए हैं, ये नतीजे आप देखिए। भाजपा को केवल और केवल जो है वो 22 परसेंट लोग, 22 परसेंट लोग कह रहे हैं कि भाजपा जीते। उसके बाद में समाजवादी पार्टी को इकसठ फीसदी लोग, इकसठ फीसदी लोग कह रहे हैं कि अखिलेश यादव इस बार मुख्यमंत्री बनना चाहिए। बसपा 9 परसेंट है, कांग्रेस 8 परसेंट है। तो आप देखिए किस तरह से भाजपा के लिए एक बड़ा झटका यहां पर लग रहा है। और ये 22 परसेंट का मतलब यह है कि बीजेपी को इस बार 70 से 80 सीटें जो है 100 से बेहद नीचे आ गई है। पहले 100 सीट की बात हो रही थी, लेकिन अब 100 सीट तो दूर की बात रह गई है। बीजेपी 70, 80, 60 के बीच में जो है वो बीजेपी रहती हुई दिखाई दे रही है। अब देखिए एक और आपको दिखाते हैं ओपिनियन पोल, ये न्यूज़ 24 का ओपिनियन पोल है और न्यूज़ 24 के इस ओपिनियन पोल में आप देखिए, ये इस ओपिनियन पोल में लिखा है उत्तर प्रदेश का चुनाव कौन जीत रहा है। बीजेपी उनतीस परसेंट, वहां पर 22 परसेंट थी, यहां पर उनतीस परसेंट है, कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। समाजवादी पार्टी वहां पर इकसठ परसेंट थी, यहां पर बासठ परसेंट है। बसपा चार परसेंट है और कोई नहीं में जो है वो चार परसेंट है। और यहां पर पांच लाख छप्पन हजार लोगों ने जो है वो वोट किया है। कितने बड़ा सैंपल है ये, पांच लाख छप्पन हजार लोग जो है वो वोट कर रहे हैं। और यहां पर बासठ परसेंट, बासठ परसेंट लोग कह रहे हैं कि अखिलेश यादव इस बार मुख्यमंत्री बनेंगे, अखिलेश यादव आ रहे हैं, बाबा की विदाई हो रही है।
लेकिन देखिए कैसे नेताओं के अंदर भी एक जंग चल रही है। एक तरफ जो है ओपिनियन पोल है, दूसरी तरफ जो है नेताओं में भी जंग चल रही है और लोग सोशल मीडिया पर भी जबरदस्त क्रेज दिख रहा है। ये उत्तर प्रदेश के चुनाव का जो है वो आज न केवल बिगुल बजा है बल्कि एक शानदार जो है वो आगाज होता हुआ दिखाई दे रहा है। चुनाव धीरे धीरे अपने पूरे स्वभाव पर जाएगा, चुनाव की जो गर्मी है वो लगातार बढ़ती चली जाएगी। अखिलेश यादव ने अभी अभी ट्वीट किया है सात बजकर के उनसठ मिनट पर। अखिलेश ने लिखा, झूठ का पर्दाफाश होगा, अब यूपी में बदलाव होगा, 22 में बाईसाइकिल और दिखा रहे हैं कैसे योगी आदित्यनाथ का पोस्टर जो है फाड़ा जा रहा है। योगी आदित्यनाथ का पोस्टर फाड़ करके जो है वो लेकर जाया जा रहा है। आप ये देखिए, रणविजय सिंह ने लिखा है 10 मार्च भाजपा डिस्चार्ज, भाजपा डिस्चार्ज हो जाएगी, बैटरी खत्म हो जाएगी भाजपा की, यहां पर इन्होंने कहा है। रजनीश ने लिखा है, याद रहे 7 मार्च तक नेता लोग आपके चरणों में रहेंगे, बाद में आपको ही चरण वंदना करनी पड़ेगी, इसलिए सोच समझ करके वोट करें। Do not vote BJP, BJP को वोट नहीं करें। बीजेपी का बॉयकॉट जो है वो यहां पर किया जा रहा है। तो बीजेपी के पास में आखिरकार मुद्दा क्या रहेगा, बीजेपी किन मुद्दों को लेकर के अब चुनाव में जाएगी, क्योंकि माहौल जो है वो बीजेपी के लिए आसान नहीं है। बीजेपी की जो राह है वो बेहद मुश्किल यहां पर दिखाई दे रही है। बीजेपी के लिए बड़ा जो है यहां पर झटका दिखाई दे रहा है। उत्तर प्रदेश बीजेपी ने ट्वीट किया है, यूपी में फिर खिलेगा कमल, राजनीति की करो तैयारी, 10 मार्च को फिर आ रहे हैं भगवाधारी। ये यहां पर इन्होंने ट्वीट किया है, यानी पार्टी का नाम नहीं है, बीजेपी वही जो है वो चुनाव धर्म के नाम पर, भगवा के नाम पर जो है चुनाव को लड़ना चाह रही है कि भगवाधारी आ रहे हैं, हम हैं तो भगवा की रक्षा करेंगे, हिंदुओं की रक्षा करेंगे। ये सारे वही जो है मुद्दे जो रोजाना बीजेपी अपने उसके जो एजेंडे में दिखाई देते हैं, वही मुद्दे यहां पर दिखाई दे रहे हैं। समाजवादी पार्टी की तरफ से ट्वीट किया गया, 10 मार्च भाजपा साफ, किसानों, नौजवानों, महिलाओं, पिछड़ों, दलितों, अल्पसंख्यकों, व्यापारियों, कारोबारियों की खुशहाली को लेकर के 10 मार्च अखिलेश आ रहे हैं। तो अखिलेश यादव 10 मार्च को आ रहे हैं, ये समाजवादी पार्टी ने ट्वीट किया है। इन्होंने कम से कम जो है अपना एक एजेंडा रखा है कि हाँ अखिलेश यादव आ रहे हैं, ये भगवाधारी आ रहे हैं, इससे बीजेपी क्या दिखाना चाह रही है? बीजेपी क्यों नहीं कह रही है कि योगी आदित्यनाथ आ रहे हैं, योगी आदित्यनाथ को जो है बनाएंगे? क्योंकि क्या बीजेपी के अंदर फिर वही एक डर है कि आपको यहां पर केशव प्रसाद मौर्य को जो है उनको सेट करके रखना है, दिनेश शर्मा को उनको सेट करके रखना है, और जो नेता है उनको सेट करके रखना है। तो ये बड़ा सवाल है किस तरह से जो है उत्तर प्रदेश के चुनाव का ये आगाज हुआ है और ये आगाज अब धीरे धीरे किस तरह से बढ़ेगा, किसके पक्ष में जो है माहौल बनेगा, किसके पक्ष से जो है वो माहौल उखड़ेगा, ये कई सारे सवाल हैं। लेकिन एक बात बिल्कुल तय है कि चुनाव इस बार दिलचस्प होने वाला है। चुनाव अभी तक जो है बीजेपी ने भले ही कितनी कोशिश की हो, लेकिन चुनाव ये दिख रहा है कि चुनाव मुद्दों पर है। लोग महंगाई की बात कर रहे हैं, बेरोजगारी की बात कर रहे हैं और बीजेपी बात कर रही है मोदी खतरे में है।
बीजेपी मोदी खतरे की बात कर रही है, जबकि जनता बात कर रही है कि महंगाई, आप बताइए महंगाई से हम लोग खतरे में आ गए हैं। ये देखिए, आप एक आपको खबर दिखाते हैं, ये अमर उजाला की खबर है। अमर उजाला की खबर आप देखिए, पीएम मोदी की सुरक्षा में एक दिन में खर्च होते हैं एक करोड़ बासठ लाख रुपए, दस फीसदी बढ़ा बजट। और ये तेरह फरवरी 2020 की खबर है। तेरह फरवरी 2020 को मोदी के बारे में खबर आती है, एक करोड़ बासठ लाख रुपया एक दिन में खर्च हो रहा है। उसके बावजूद मोदी खतरे में है, उसके बावजूद जो है वो योगी आदित्यनाथ उनके लिए महामृत्युंजय का जो है जप करवाते हैं। तो ये सारी चीजें बता रहे हैं कि बीजेपी के पास में मुद्दे नहीं है और नए नए मुद्दे जो है उनको उछाला जा रहा है। कौन सा मुद्दा चल जाता है, जो मुद्दा चल जाएगा उसी को रखेंगे। आपको याद होगा 2019 के लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी ने कांग्रेस पार्टी ने मुद्दा बनाया चौकीदार चोर है, और उसके बाद में क्या किया नरेंद्र मोदी ने, उसके बाद में नरेंद्र मोदी ने किया मैं भी चौकीदार, ये उन्होंने उसके काउंटर में लेकर के आए। अब जो है महंगाई बेरोजगारी उसको लेकर के ये जो विपक्ष है, चाहे उसमें प्रियंका गांधी है, मायावती है, अखिलेश यादव है, ये सब जो है महंगाई बेरोजगारी के ऊपर बात कर रहे हैं। महिलाओं के ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं, यूपी नंबर वन बन रहा है, एनसीआरबी की रिपोर्ट कह रही है, तो उस सबको लेकर के वो टारगेट कर रहे हैं। इस बार विपक्ष जो है यहां पर अच्छा काम यह कर रहा है कि ये विपक्ष केवल योगी को टारगेट नहीं कर रहा है, केवल मोदी को टारगेट नहीं कर रहा है, बल्कि मुद्दों को टारगेट कर रहा है। अब मुद्दों को किस तरह से बदले, क्योंकि अगर योगी को अगर आप टारगेट करेंगे तो फिर उसमें जो है वो विक्टिम कार्ड खेलना आसान हो जाता है कि देखिए ये तो बाबा को सहन नहीं कर पा रहे हैं, मैं सन्यासी हूं, फिर वो उस तरह की वाली बातें आ जाएंगी। फिर अगर मोदी को टारगेट करते हैं तो मोदी का फिर वही है कि मैंने घर बार किसके लिए छोड़ा, आपके लिए छोड़ा, देश में जो है वो मैं सेवा के लिए हूं, डबल इंजन की सरकार चलेगी, खुद मोदी जो है वो योगी की बड़ाई कर चुके हैं। तो सारी बातें हैं, लेकिन इस बार क्या बीजेपी के मुद्दे चल पाएंगे? क्या जिस तरह से यूपी तक का जो ये ओपिनियन पोल है, न्यूज 24 का जो ओपिनियन पोल है, लाखों लाख लोग वोट कर रहे हैं और लाखों लाख लोग वोट करके बता रहे हैं कि समाजवादी पार्टी इस बार 60% से ऊपर है, यानी समाजवादी पार्टी का एक तरफा जो है चुनाव दिखाई दे रहा है, कम से कम अगर इन ओपिनियन पोल की माने। बहरहाल आपको क्या लग रहा है इस बार उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार, क्या समाजवादी बनाएगी सरकार, क्या बीजेपी की फिर से रहेगी सरकार, क्या कांग्रेस इस बार बनेगी किंग मेकर, बसपा बनेगी किंग मेकर? सवाल यही है और इस सवाल का उत्तर जो है वो लोगों के दिलों में, आपके दिलों में है। आप बताइए नीचे कमेंट बॉक्स के जरिए इस बार किसकी सरकार। नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india subscribe करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।